प्रवेश करना ये कामदेव का पूजन है और ये जो पेपर में हम समाचार पढ़ते हैं महिलाओ के प्रति अप्रादवाला ये सब संबराशुर की छटी ओला दे है और इनके लिए तो जितना बड़ा सजा रखी जाए बहुत हमारा अभी डिल पोल है कानून में जितनी बड एसा देश यह भारत जहां का मांस खाने वाला पक्षी या यूं कहें सड़ा हुआ मांस खाने वाला पक्षी जो सड़ जाए मांस उसको भी जो नोच कर खाए उसका नाम है गिर्गर्गर्गर्गर्गर्गर्गर्गर्गर्गर्गर्गर्गर्गर्गर्गर्गर्गर्गर् जो जटायू के नाम से हम जिसको जानते हैं उसने भारती नारी की आन बचाने के लिए स्वयम के प्राणों की आहूती दे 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 उसको पता है कि मैं जिससे टकरा रहा हूं इससे बचपाना संभव नहीं है इसको पता था कि मैं मारा जाऊंगा कि इन्तों उसने मरना भी स्विकार कर लिया किवल एक इच्छा है कि मेरे प्राण किसी नारी की लाज बचाने में काम आ जाए क्या सुन्दर उधारन भगवान ने हमारे सामने प्रस्तुत किया यहां कोई मानव नहीं है देखो आप यहां कोई मानव होता इस कथा में तो भी सब उसको स्विकार कर लेते कोई वनमानोश होता कोई जंगल में रहने वाला भील कोल की रात होता वो सिता जी के लिए लड़ जाता तब भी हम उसको स्विकार करते किन्तु कथा को भगवान ने किस प्रकार से लीला की है कितना दूर दृष्टी कोण रखते हुए ये बताया है कि ये वो देश है जहां मान सिखाने वाला पक्षी भी इतना जानता है कि एक नारी की लाज की क्या कीमत है और वहां का आदमी आज इतना गिर चुका है उसके विचारों का इतना नेतिक पतन हो चुका है कि वह दूसरे की बाहन बेटियों के प्रतीव दुर व्यावार करता है बुरी दृष्टी रखता है उसको गड़ से उसकी मईयाने नहीं सिखाये उसको बाहन बेटी का सम्मान करना नहीं सिखाया तो इस प्रकार ये कथा बहुत हमको सिक्षा देती है मैंने बहुत कम शब्दों में आपको बताया इस पर विचार विमर्ष होना चाहिए और जो पड़े लिखे नोजवान भाई बहन हैं बुद्धी जी भी हैं वो समझे के लिए कथाएं क्यों आई हैं और केसे आई हैं कित और किस प्रकार से सामाज की बुराई को ये समाप्त कर सकती हैं किस प्रकार से नर और नारी को एक रूप में लाकर खड़ा कर सकती हैं आज सरकार के उपर बड़ा दबाओ है पहला दबाओते है कि नर नारी को एक समान मानो एक समान रखो और वही पर कोई नारी रात्री में अकेली जा नहीं सकती कोई उसको जरूरी काम हो जाए तो क्योंकि उसको डर है उसको भय है ये कथा इसलिए है कितना सुन्दर प्रसंग है भगवान के आन्य विवाहों की गता है इसमें भगवान के उपर आरोप लगा है एक मनी का उस मनी का नाम है स्यमंतक मनी और उसकी विशेष्टा है कि वह आठ भार अर्था लगभग पांसो टन सुना रोज दे थी और इसी मनी का आरोप भगवान के उपर लगाया एक बार तो द्वारी के आवासियों ने और भगवान का विवाह हुआ जाम्बवति के साथ और दूसरी बार आरोप लगाया इस मनी का बलराम जी ने और शंका की दृष्टी से देखा उनकी अपनी पतनी सत्य भावाने यह कथा बड़ी सुन्दर है और मैं इस कथा को सुना चुका हूँ काटा खोड की ही कथा में इसलिए इसको अभी हम प्रणाम करने किन्तु कथा इतनी सुन्दर है कि दो भाईयों को केसे रहना चाहिए पती पतनी का व्यवहार केसे होना चाहिए यह पैसा किस प्रकार से हमारे जीवन में क्लेश घोल सकता है यह भगवान ने लीला करके बताया इसी ही मनी के पीछे बलरामजी शंका से देखते हैं करश्ण को इसी मनी के कारण सत्य भामा ने शंका की अपने सुहाग में इसी मनी के कारण इन द्वारी का वासी जो की कभी-कभी मतुरा वासी हुआ करते थे जरासंद के निशाने पर जो लोग थे मारे जाते भगवान ना के वल उनका जीवन बचाया प्राण बचाया अपिति उनको सोने के घरों में रखा सुर्ण महलों में उनको रहने का इस्थान दिया वो लोग कृष्ण पर आरोप लगाते हैं कृष्ण ने चोरी कि तो हमको परिवार में रहते हुए किस चीज को देखना है पैसे को देखना है या परिवार को देखना है या हमको निश्य करना है आज भाई भाई के अधिकार का हनन करने पर तुला हुआ है अपना तो अपना है ही पर भाई का भी किसे हत्या लिया जाए इस पर उसका दृष्टी रहते है अब जब वो अपने सगे भाई का ही खाने को तयार है तो फिर दूसरे का तो पुछो ही मत अडोसी पडोसी कोई खेत के पास में किसी की मेर हो तो अपकी बार की तार फेंसिंग में थोड़ा सा बड़ा दिया जाए दो भिट अब अर्थात मनी यह कथा मनी की है न स्यमन तक मनी उसको मनी भी कर सकते हो पैसा भगवान का कालिंदी के साथ विवा हुआ कि जब एक बार अरजुन के साथ भगवान रात्री के समय तहल रहे थे तो जमुना के तीर पर देखा कि बहुत सुंदर श्यामांगा तपस्या कर रहे हैं तो अरजुन ने कहा कि इस सुंदरी को इतनी रात्री में तपस्या करने का दूसरा तो कोई प्रयोजन दिखता नहीं निश्चित यह कुवारी है और अच्छा वर पाने के लिए तपस्या कर रहे हैं और अरजुन कहता है कि मुझसे अच्छा इसको मिलेगा भी कौन बगवान को कहता है इसलिए क्यों ना में जाकर कि इससे बात करूं बगवान ने का ठीक है भाई तूजा बात कर और कालिन्दी के समीप आकर अरजुन अपना परिचय देता है पर पुषता है सुन्दरी तुम कोन हो और यहां इतनी रात्री में तपस्या करने का क्या प्रयोजन है उसने कहा कि मैं तपस्या कर रहे हूं उस रिष्ठ वर पाने के लिए तो अरजुन बड़ा खुश हो गय कि मेरे समान गंडियों धरी स्कोर कहा मिले तब उस सुन्दरी ने कहा कि मैं चाहती हूं कि द्वारी का अधीश मेरा वरण करें तो अरजुन तो उसका उत्साह तो जाता रहा पर फिर उसको लगा कि दूल हातों में साथ ही लाया हूं तो तेरी तपस्या आज पूरी होगी जो हाती के समान बलवान थी और उस राजा की शर्त ये थी कि इन बेलों को जो एक साथ नाथ देगा एक साथ एक एक करके नहीं बड़े-बड़े वहाँ शुर्वीर आये योद्धा आये इनमें पांडव लोग भी थे ते कोरव लोग भी थे किन्तु भगवान ने जो बच्पन में गोचारण लीला की न वो काम आई और भगवान ने खेल ही खेल में उन्हों साथ सत्या के साथ भगवान का विवा हुआ भद्रा के साथ ने इस प्रकार एक अश्ट पत्रानी भगवान की अश्ट दा प्रक्रति आई सुला हजार एक स्विवाह भगवान के हुए भोमा सुरु को हराकर और भगवान के पुत्र हुए उनकी संख्या शुपदेव जी बताते हैं राजन एक एक राने से दस दस बेटे और एक एक कन्या सुला हजार एक सो आठ तो कितने बेटे हुए अगर पत्नी सुला हजार एक सो आठ है तो एक लाख एक साठ हजार कुछ है और इतनी ही बेटियां सोला हजार एक सो आठ बेटियां परिवार बड़ा होना तो नाम भूल जाना सुभाविक है और जिनका परिवार इतना बड़ा हो कि सोला हजार एक साठ तो पत्निया है उसको दूसरी पत्नी के नाम से भी नहीं पुकार सकते हैं गलती से यदि सत्य भामा को बुलाना हो और मूह से रुखमनी निकल जाए बस फिर तो हो गया जगडा इसलिए यह कथा हमको शिखाती है कि यह कारी केवल भगवान कर सकते हैं दूसरे के बसका नहीं हाँ लोग जरूर उनकी नकल करते हैं आज भी कहीं लोग इसे हमारे धर्म के विरोधी लोग भी इसे खड़े हैं जो भगवान की इस कथा पर शंका करते हैं और प्रश्ण भगवान की रास लीला हुई हुई हम नहीं कर सकते हैं बिलुकुल कर सकते हो साथ मना किस ने किन्तु ध्यान रखना भगवान की रास लीला से पहले भगवान ने काली नाग के मस्तक बन रत्य किया और तुम छिपकली देखकर कि पलंग पर चड़ जाओ और बराबरी करना चा प्रिराज परवत उठा कर रखा और आजकल तो कोई कहीं जाए ना तो उससे सूटकेस ना उठे इस्टेशन तक इसलिए क्रिश्ण ने जो किया है वो करने जाओगे उलच जाओगे क्रिश्ण ने जो कहा है वो करो करो गीता जी जो उसको सुनाई है उसको पड़ो समझो और वेसा होने का प्रयास करो हाँ राम ने जो किया है वो कर सकते हो जो जीवन राम ने जीआ है वो जीवन हम जी सकते हैं वो संभव है किन्तु क्रिश्ण ने जो जीवन जीआ है ना और वो तो बार-बार स्वयम कहते हैं कि मैं भगवान हूँ, तो वो भगवान हैं कि स्वयम बोल रहे हैं, राम जी कहां बोलते हैं कि मैं भगवान हूँ, वो तो बचने का प्रयास करते हैं, कोई समझ भी जाये तो भगवान वहां से दीरे से निकलने का प्रयास करते हैं राम इनके दो विवाह की कथा भागवत्तुने हैं देखो प्रथम विवाह तो इनका इस प्रकार से हुआ कि बाना सुर्जोकी प्रहलाज जी का वन्षज जिसे और शिव जी का उपासक है भगवान शिव जी से उसने वर्दान लिया एक हजार भुजाएं और एक-एक भुजा में सोसो हाथियों का वल दूसरा वर्दान लिया कि मैं जब किसी से युद्ध करूँ तो आप मेरी तरफ से युद्ध करोगे महाकालतिका है अब बोले बंडारी तो कहां इतना विचार करते हैं बिना सोचे समझे तथास तो एक हजार भुजाएं उसको बजन लगने लगी क्योंकि ना उससे हाथी लड़ने को आता था और तो छोड़ो पहाडों का भी वो फोड़ करके मार्ग मना लिया करता है तो शिव जी को ही एक दिन कहा कि गुरु देओ हो जाए दो दो हाथ क्योंकि मुझे लड़ने कोई आता तो है नहीं अपन ही आपस में जरा शिव जी को जितने शिश्य मिले एसे ही मिले समस्ता एक मिला वो रावन जो शिव जी को गुरु कहता जरूर था मानता कभी नहीं था थे हसता ही रहता था पार्वती जिन एक दिन पूछा कि ये तुम्हारी तरफ देखकर हसता क्यों है गोले रहने दो मत पूछो क्या मतलब नहीं बताओ तो जई ये जब तुमको देखता है हसता है एसा तो हमने शिश्य चेला कभी देखा नहीं जो गुरु को ही देखकर ह शीव जी ने कहा कि यह हमको देखके इसलिए हसता है हमको बताता है कि गुरु जी देखो अपने सीर पांच और इधर देखो दस तुमसे डबल तो हम यूँ है अब जो चेला अपने आपको गुरु से ही डबल माने ऐसे ही मिल गया बाना सुर्फ शीव जी को ही कहे कि चलो आजाओ थोड़ा मेदान शीव जी ने कहा बड़ा अभिमान हो गया है तुझे अपने बल का एक द्वजा दी ऐसा जंडा दिया जा ले जा इसको और अपने माहल पर लगा और सुन जिस दिन ये जंडा तेरा ये ध्वजा तूटकर गिर जाए समझना कि उस दिन तेरा ये बल का हंकार मिट जाएगा तुझे तेरे समान योद्धा मिल जाएगा वो द्वजा लेकर आया उसने माहल पर लगा दी उसकी बानासुर की पुत्री का नाम है उशा और उसकी एक सक्षी है और दासी भी है उसका नाम है चित्र लिखा उसका नाम चित्र लेखा इसलिए है कि कोई जिस प्रकार उसको वरणन करे उसी प्रकार से वो उसका चित्र बना दे अब देखो आश्रे ये हुआ कि उशा को एक जिन सब्स नाया कि वो बहुत सुन्दर यूवक से विवा कर रही है भामर पड़ रही है और वो फेरे ले र अश्ट हो गया कि उसने अपनी सक्षी को पूरी बात सुना दिया जैसे जैसे चहरा बताया वेसे वेसे चित्र लेखा ने चित्र उतार दिया और चित्र जैसे ही बना उशाने का पक्का यही है वो यूवक जिससे मैंने स्वपन देखा है चित्र लेखा तो माया भी थी उसने आखे बंद करके तुरंत जान लिया कौन है यह अरे यह तो द्वारिका दिश्का पोता है अनिरुद्ध। बहुत सुन्दर है दिखने में मानो स्वयम कृष्ण का ही एक अवतार है इतना सुन्दर है यह भगवान के चार अवतार है जब भगवान अपना चत्रुवियों रूप लेते हैं तब पूर्णा उतार है राम लखन भरत चत्रुग्न और कृष्ण बलराम प्रद्युम्न अनिरुद्ध तो यह पोते के र में भगवान का ही अंश्य है चित्र लेखा ने रात्री में सोत हुए अनिरुद्ध जी का हरण कर लिया पलंग सहीत माया से अनिरुद्ध जी कि आप खुली तो कहां द्वारी का नगरी से बहुत दूर बाना सुर के महल में और आखे खुली तो सामने दिखी उशा उशा अपना परिचे दिया और परिचे के साथ में उसने अपना स्वप्न भी सुनाया है और आप यहां केसे लाये गए ये भी बताया अपनिरुद्ध जी ने जाती कुल परंपरा सब का विचार करते हुए और सुन्दर देखकर उशा को विभाह करना स्विकार कर लिए चित्र लेखा कि सन्निधी में और वहां उनके फेरे हो गया विवा हो गया और अनिरुद्ध जी वही रहने लगे लिए उसी खक्ष में बाहर नहीं जाते हैं बाहर जाए का अपना घर हो तो बाहर जा रहे है दरवाजे पर खड़े द्वार पालों ने सुन लिया अंदर से आपकी कन्या क्या हो गई है कुल का दूशन हो गई है सुनकर बानासुर को आया क्रोध अगर सत्य ना निकला तो तुमको फांसी प्रचड़ा दूबा स्विकार है और आकर देखा तो सचमुच अनिरुद्ध लेटा हुआ है पलंपा और उशा उसकी सेवा कर रही है यह दे और कारावास में डाल दिया दौरी का नगरी में भगवान नारज जी आये और कहा भगवान को सब बढ़िया तो है कुछल मंगल तो है ना बोले हाँ सब बढ़िया अच्छा आपका परिवार बराबर दिख राए परिवार इतना बढ़ा हो गया कि उसको भी समझना पड़ उसको भी देखना पड़े कि कोई गायब तो नहीं है लाकों की संख्या में जिनके बच्चे हो गए फिर उनके बच्चे करोड ओपर तो पहुंच गए कहते हैं कि एक करोड सेनिक तो अकेले उग्रसेन जी के साथ रहते ऐसा परिवार यादव वल्ट भगवान ने कहा बाकी तो सब ठीक है सब दिख रहा है आजकल मेरा पोता अनिरुप्ध नहीं नजर आता है नारज जी तो यहीं बताने आये था अरे महराज दिखेगा भी कैसे आपको तो द्यान ही नहीं कुछ क्यों भई बाणा सुर के हाँ बल जेल में और पूरी पूरी बात नारज जी ने सुना दी प्रद्युम्न को सेनापती बना कर क्रिश्ण और बलराम यादवों की सेना लेकर और बाणा सुपर चड़ाई करने के लिए चल दी जिसका सेनापती हो प्रद्युम्न जेसा और जिससे लड़ने के लिए बलराम जैसे शेश नाग के अवतार और स्वेया मकिल ब्रह्मांड नायक श्री कृष्ण जिस पर चड़ाई करने जाए उसको रक्षक कोन होगा उसी समय उसकी दोजा तूटकर उसके सामने गिर गई घबरा गया शिव जी को याद किया कि आपने कहा था कि दोजा तूटे तो समझ ना कि तेरे बराबरी का कोई आ रहा है ना जाने कोन आकर्मन करने आ रहा है आप खड़े हो जाओ दरवाजे कर शिव जी अपनी सेना लेकर के बहुत प्रेतों की और भीया ठीक है खड़े हो गए अच्छा ये सब रचना लगाने वाले नारज जी कि हरी और हर आमने सामने हो कभी युद्ध के वेदान में तो केसा लगेगा देखे तो सब तो यह सब व्योश्ता जमाने वाले नारज जी इधर दरवाजे पर खड़े महाकाल और उधर से चड़ाई करते हुए आये हैं सुदर्शन चक्रधारी अब इन दोनों के वीच का युद्ध अगर हो तो ब्रह्मान्द का नाज हो जाए तो संतों ने रिशिमुनियों ने प्रार्थना की तो दोनों ने अपना अपना ज्वर प्रकट कर दिया ज्वर य के आगे माहेश्वर ज्वर थोड़ी ही देर में हार गया अब श्रीव जी नहीं माने श्रीव जी ने उठा लिया अपना पाशुपतास तो बगवान श्री क्रिष्ण ने जिंभास्त्र छोड़ा क्या होती है इसकी विशेष्टा है कि जिसके उपर छोड़ो ना उसको बस ही आई और कोई काम नहीं आलस्य आ जाया किसके उपर श्रीव जी के उपर चोड़ा तो युद्ध के मेदान में अगर को युबासी लेने लग जाए तो हो गया युद्ध तो श्रीव जी तो बेड़ गए अलस्य में अब बाना सुन ने देखा कि हमारे सेना पती तो गए और अब बाना सुन की बारी आई भगवान के सामने वो आकर खड़ा हुआ तो उसकी क्या बिसाती हो भगवान का सामना करे भगवान ने अपना सुदर्शन तो नहीं चलाया किन्तु एक साथ अपने शार्म दहुश पर 906 बान चड़ाया और एक साथ उतने बानों का संधान किया एक-एक बान ने एक-एक उसकी भुजा को काट कर जमीन पर फेक दिया कितनी भुजा थी उसकी है हां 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 बताओ नहीं बता अ है बहुत बढ़ी कथा सुन दहे हो किसी को भी नहीं पता दन्य हो गए इतना ध्यान है अपना कथा में एक-एक-एक अजार भुजाय उसकी सिख्षिश और 906 नो काड़ दी तो कितनी बची इस कोट नाम की उसकी धाय माय औब सामने आकर खड़ी हो गई और कहा किनाता आप क्या हम क्या मेरे पुत्र को मार दो गे बोले महिय मारना होता तो कहली मार देता यह इतना परिश्रम सोड़ी करता है जरा पलटकर देख कि तेरा बेटा किसा लग रहा है तो उसने देखा क्या कि सामने भी चार बुझा-धारी किरा रूप दे दिया किर चारबुझा वाला बना दि कि Sana कि की ये प्रहलाद muchísimo और बहगान मिरसिंघ ने वचन Hold या था प्रहलाद जी को कि तेरे श movement में सिंकों लाई अचलादS अनिरुद्ग जी का विवाह सुनाया इसके पश्चात राजा नृग की कथा आई है जो कि एक सरकंडा बनकर गिर्गिट बनकर के एक बहुत बड़े पूप में पढ़ा था उसको एक करोड़ वर्ष के लिए ये योनी मिली थी और बच्चे खेल रहे थे गेंद से गेंद गई कुए में तब उन्होंने देखा बहुत बड़ा वो गिर्गिट तो उसने भगवान को आकर सबने कहा कि इतना बड़ा गिर्गिट आस्तक हमने देखा नहीं भगवान ने उसे कुए से बाहर निकाला और भगवान का इस पर्ष पाकर वो बहुत सुन्दर रूप और आकरती में सुसजित होकर देवतुल्य होकर भगवान को प्रणाम करता है भगवान तो सब जानते हैं कौन है क्या है किन्तु बच्चे वहां खड़े थे ना बच्चों को सिखाने के लिए भगवान ने पुछा कौन है और यह रूप आपको केसे मिला कहा जा रहे हो आप तो वह कहता है कि जब इस प्रत्वी पर दानवीरों की का नाम होगा दानवीरों की घंणना होगी उस सूची में आपने मेरा नाम तो सुना ही होगा दानियों को यह थोड़ी सी समस्या होती है दान तो करे पर बाद में उसका नाम ना आए ना तो वह टेंशन में आ जाती है उसका बोलने का तरीका क्या है आपने मेरा नाम नहीं सुना मुझे मुझे नहीं जानते आप भगवान को कह रहा है और वस्तिक्ता में उतना बड़ा दानी है पर आजकल तो थोड़ा बहुत भी कुछ हो जाए तो पत्थर के विना तो कोई मान नहीं नहीं एक पत्थर तो होन कि ना हमारे नाम को उसने कितना दान किया देखो क्या गहता है भगवान को प्रत्वी पर जितने धूल के कण है या आकाश्टे जितनी बूंद वर्षा की बरस्ती है या अंबर में जितने तारें है इनकी संख्या जरूर गिन ली जाए किन्तु मैंने जितनी गायों का दान किया है इस संख्या को गिनना असंभव हो और मैंने सबकी सब कपिला गायों का दान किया है स्वर्ण और रजत से मड़ करके उनका दान किया गलती एक हो गई बसके वल कि मैंने एक गाय का दान किया एक ब्राह्मन को और वो ब्राह्मन अपनी गायों को लेकर जा रहा था उन में से कोई एक गाय पलड़ गई होकी ब्राह्मन ने द्यान नहीं दिया और वो पुनह मेरी गोशाला में आगी तब दूसरा ब्रह्मन आया और भूल वश मेने वही गाय उस ब्रह्मन को दान्द में कर दो अब वो पहले वाला ब्रह्मन पहचान गया कि ये तो मेरी गाय और दूसरा वाला कहे नहीं नहीं ये तो मेरी गाय तो जगड़ा कोन मिटाएगा राजा के पाश्चल जिसने दिया है वहाँ सबाए और प्रश्ण खड़ा हुआ कि गाय किसकी अब राजा समझ गया कि गाय में गलती से दोनों को दान कर दी तो जगड़ा समाप्त करने के लिए राजा ने पहले ब्रामण को कहा कि भाई इस गा गाय को देखते हुए आज की जो गाय को लेकर के विशय बना हुआ है ना इन दोनों ब्रामणों ने दस हजार गाय लेना क्यों मना कर दिया एक गाय के बदले गाटे का सोधा था क्या सबसे पहली बात तो क्यों रुपिया नहीं दिया जा रहा था वस्तु के बदले वस्तु दी जा रही थी और वो भी दस हजार गुना गोमाता के बदले उसी के समान दस हजार गाय दी जा रही थी तो क्यों ब्रहमनों ने इनकार कर दिया दोनों ने इसका कारण है कि उस गाय का विक्रय करना ब्राह्मन नहीं चाहते और ये बेचने का काम हो रहा था चाहे मूल्य दस हजार गाय थी चाहे सोना नहीं था चाहे रूपिया नहीं था चाहे जमीन नहीं थी चाहे गाई ही उसका बदला था, किन्तु सोदा तो यही हुआ न, कि यह लो और यह दो यह कथा हमको सिखाती है कि गाई बेचना कितना बड़ा अपराद है वो एक समय था जब गाई के बदले भी गाई नहीं बेची जाती थी और आज पैसे के बदले गाई बेची जाती है मैं कहता हूँ लोगों को कि भी जो काट रहे है न गाई उनके तो धर्म गरंथ में लिखा है गाई काटने का पढ़ लेना कभी आप, आपको फुरसद नहीं पुरान पढ़ने का आपको फुरसद नहीं रामायन पढ़ने का, गीता जी पढ़ने का तो कम से कम उनका गरंथ है तो पढ़ लो एक बार उठा का उसमें लिखा है गाई काटने के लिए किन्तु दोश उनका नहीं है कि दोश इसे व्यक्ति का है, जो अपने आपको, हिंदु बोल करके गाई बेचता है कलंक हैसे लोग हिंदू होने के नाम पर जो गाय बेचते कहते हैं उसको माँ गाय को क्या कहते हैं गो माता नाम तो इतना अच्छा दिया इन तो माता बोल कर बेचा जाए सनातिनियों ने सब की दुरगती कर दिये सब की दुरगति कर दे नर्मदा जी को मा कहा गंदा किया गाय को माता कहा बेच दिया और किस किस को माता कहा है घर में मैया को मा कहा जिसने जन्म दिया है